संजय जायसवाल मुकेश सहनी के बारे में लिखते हैं कि पहले नेताजी ने इस बात की घोषणा की कि हम कुढ़नी से चुनाव लड़ेंगे, उसके बाद नेताजी ने मामला को सेटल कर लिया और उसके बाद संजय जायसवाल लिखते हैं कि मैंने पहले ही कहा था कि इतनी दूर से नेताजी पैसा लगाकर पैसा कमाने ही तो आए हैं। आप समझिए इस बात को, संजय जायसवाल मुकेश सहनी पर तंज कर रहे थे और उन्होंने कह दिया कि उन्होंने पहले ही कहा था कि पैसा लगाकर नेताजी पैसा कमाने आए हैं। मतलब ये कि मुकेश सहनी पर संजय जायसवाल ने इस बात का आरोप लगाया कि कुढ़नी विधानसभा का चुनाव पहले वो लड़ने वाले थे, लेकिन उसके बाद उन्होंने आरजेडी से कुछ पैसा वैसा लेकर सब कुछ सेटल कर लिया और अब सेटल करने के बाद मुकेश सहनी कुढ़नी में चुनाव नहीं लड़ेंगे। इसके बाद मुकेश सहनी का एक लंबा चौड़ा पोस्ट आता है जो अभी आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। मुकेश सहनी लिखते हैं कि भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष संजय जायसवाल जी, मुझे पता है कि मैं आपके सपने में आता हूं, लेकिन ये नहीं पता था कि इतना ज्यादा आता हूं। उसके बाद आगे लिखते हैं कि कभी चिराग जी, कभी ओवैसी जी और कभी बसपा के बैसाखी के सहारे चुनाव लड़ने वाले दूसरे पर कीचड़ उछालते हैं तो हंसी आती है। वैसे पैसा देकर विधायक खरीद सकते हैं, लेकिन अभी तक वो टकसाल नहीं बना जो सन ऑफ मल्लाह को खरीद सकता है, और ये सच आपके और आपके आका को पता है। उसके बाद वो लिखते हैं कि सन ऑफ मल्लाह का ये वादा है कि आपसे कुढ़नी विधानसभा उपचुनाव में आपको हम धूल चटाकर दिखा देंगे। मतलब ये कि मुकेश सहनी संजय जायसवाल को ऐसा जवाब देते हैं जिसका साफ और सीधा मतलब ये है कि कुढ़नी में मुकेश सहनी भाजपा को हराने के लिए एड़ी से लेकर चोटी तक का जोर लगा देंगे। जो आरोप संजय जायसवाल ने मुकेश सहनी पर लगाया है, और आरोप ये है कि संजय जायसवाल ने साफ कहा है कि मुकेश सहनी पैसा लगाकर पैसा कमाने आए हैं और पहले वो इस बात का अनाउंसमेंट करते हैं कि हम कुढ़नी से चुनाव लड़ेंगे, उसके बाद वो इस बात को सेटल भी कर लेते हैं कि चलिए ठीक है नहीं लड़ेंगे। और ये सब बात संजय जायसवाल अपने फेसबुक पोस्ट में लिखते हैं और फेसबुक पर ही आकर मुकेश सहनी उनको ऐसा जवाब देते हैं जिस जवाब की कल्पना कम से कम संजय जायसवाल ने तो नहीं की होगी। बाकी उस जवाब के साथ जो फोटो है वो फोटो भी बहुत लाजवाब है। उस फोटो में हाथियां देखी जा सकती हैं और वहां पर लिखा है, कुत्ते भौंकते रहते हैं गालिब, हाथी अपनी चाल चलता रहता है, दुनिया कुछ भी कहे हमें गालिब, हम वही करते हैं जो हमारा दिल कहता है। मुकेश सहनी अपने आप को सिरफिरा दिखाने का प्रयास कर रहे हैं। वो बता रहे हैं कि उनको खरीदने वाला कोई टकसाल अभी पैदा नहीं हुआ है। और उसके बाद मुकेश सहनी संजय जायसवाल को इस बात का दावा करते हैं कि देखिए कुढ़नी विधानसभा में आपके पार्टी को धूल चटाकर दिखा देंगे और ये बता देंगे कि किसमें कितनी हैसियत है, किसमें कितनी राजनीतिक ताकत है।
संजय जायसवाल का आरोप मुकेश सहनी को शायद बहुत बुरा लग गया होगा। वैसे आपको पता है कि मुकेश सहनी के बारे में लोग इस बात का आरोप लगाते हैं कि मुकेश सहनी प्राइवेट पार्टी जैसा कॉर्पोरेट दुनिया चला रहे हैं, जहां पर मालिक मुकेश सहनी है और सबको उनका बात सुनना पड़ता है। हमने यूपी के चुनाव में भी ये बार ये बातें कई बार सुनी थी, लेकिन अब जब संजय जायसवाल ने इस बात को फिर से दोहराया है तब मुकेश सहनी ने एकदम हीरो के माफी कर उसका जवाब भी दिया है। उन्होंने कहा है कि आप किसी और के भरोसे चुनाव लड़ते हैं, आप पैसा से विधायक खरीदते हैं, लेकिन आपके पास कोई ऐसा टकसाल नहीं है जो सन ऑफ मल्लाह मुकेश सहनी को खरीद ले। और उसके बाद मुकेश सहनी दावा करते हैं कि अगर आपको कुढ़नी उपचुनाव में धूल नहीं चटा दिए तो आप हमको बताइएगा। मतलब यह कि मुकेश सहनी मन बना चुके हैं कि बोचहा में जैसे डायरेक्ट हार हुई थी भाजपा की, जिसमें सीधा सीधा हाथ जो था वो मुकेश सहनी का था, वैसे ही अब कुढ़नी विधानसभा के उपचुनाव में भी मुकेश सहनी इस बात का प्रयास करेंगे कि भाजपा को धूल चटा दें और कैसे भी भाजपा ये चुनाव हार जाए। बाकी देखिए, जब उपचुनाव होगा और जब परिणाम आएंगे तो मालूम पड़ जाएगा कि संजय जायसवाल जीते या मुकेश सहनी। लेकिन देखिए, मुकेश सहनी का प्रभाव तो कुढ़नी में है, कुढ़नी में उनके अपने जाति के लोग भी हैं जो उनके कैडर वोटर माने जाते हैं, तो हो सकता है कि भाजपा को वाकई में नुकसान हो जाए और संजय जायसवाल का ये आरोप संजय जायसवाल की पार्टी पर भारी पड़ जाए। भाई कोई अपडेट आएगी तो आपको मित्रा करेंगे। मेरा नाम प्रशांत राय है, आप Janta Junction देख रहे थे। बहुत बहुत धन्यवाद।